मेरे Commonwealth में ब्राउंस मेडल आया था और मैं बहुत ही आप सोच नहीं सकते कि कितने दिक्कतों से आज यहाँ पर आई हूँ कि गुलकोस का भी हमारे पास जुगाड नहीं होता था और दूसरा 19 साल के उमल में मैंने कुछ थी में और व्राउंस मेडल दे एशन गेमस में भी और Commonwealth गेमस में भी और लगतार दिली को 12 गोल मेडल दिया है लगतार सीनियर में भी अब तो आपने इतने कर दिया है पर लेकिन जब एश चैंपिश्म में मेरे गोल मेडल आया था तब भी कुछ भी नहीं होता मेरे लिए पर लेकिन जो गरीब बच्चे आप उनके लिए भी कुछ सोचे आज तो आप ने सबको हमें यहाँ पर एक खटा किया आपने हमें हमें कोई भी नहीं करता है क्योंकि आज कम कर दीजिए हमारे लिए पर लेकिन जिस टेम पर जाज जूट रहती है अगर उस टेम पर हमें मिले ना तो हम अपना 100% हम गोल्ड भी जे सकती थे अगर हमेरे साथ सपोर्ट रहती तो तो आप आगे सोचे और दूसरा मेरे कोच ने हमारे लिए इतना किया है मैंना आप से कहा थे कि एशिन गेंस के लिए मेら प्मे सक दैसे जी नहीं उसके नहीं हो पया है और यहां ऐसे लिगव मेरे फोन बशुक्राइब कर दिया जाइगा डूसरा最 entire हम भिषयक गरीब है पर लेकिन हमारे बंधने करने कि अतनी जौझ आइक हम पानीम पह यह जाह पर लेकिन जिस टेम मुझे जो थी ना उस टेम पर किसी ने सपोर्ट नहीं किया तो और बच्चे निकल के आ रहे हैं उनके लिए सोचियों मैं तो आज यहांता है कि बगवान ने पुरा साथ दिया गुरू का अशिरवात था माबाब की सपोर्ट थी पर लेकिन जो और बच् पर लेकिन सपोर्ट नहीं है वहाँ पर बच्चे से लिए बढ़े कि वहाँ भी दूद का खाना यहां पर यहां पर सपोर्ट निये तो आप सोचेए कि अगली बार एकेशन गेम्स में डिली के सब से जादा मैडल है और गोल्ड आए इसमें दो तिन चीज़ें हैं तो दिल्ली की अभी तक की जो स्पोर्ट्स पॉलिसी थी उसमें कई सारी खामियां थी जब से हमारी सरकार बनी हमने उसको सुधारने के काफी प्रयक्ट न किये अब ये समय नहीं है उन सारी दिक्कतों को बताने का जो कि आप लोग अख़वारों में पढ़ते हो कि किस तरह से हमारे हर काम में अडचन अड़ाई जा रही है तो आपकी बात बिल्कुल सही है आप किवल आपनी कई सारे और प्लेयर्स हमारे पास आते थे और हमें बताते थे कि उन लोगों को कई तरह की दिक्कते आ रही है लेकिन जितनी भी अभी तक हम लोगों ने पॉलिसीज ड्राफ्ट की वो सारी पॉलिसीज उपर जाके उनको किसी ना किसी वज़े से रोक दिया गया यह जोब हम कर पा रहे हैं आज जोब हमें एनाउंस किया है यह इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि अब सुप्रीम कोट का जज्जमेंट आया है और सुप्रीम कोट का जज्जमेंट यह कहता है कि अब दिल्ली की चुनुई हुई सरकार के decision final है और यह decision किसी के पास नहीं जाएंगे इसलिए 28 अगस्त के cabinet meeting में हम यह आपके लिए कर पाए अगर यह Supreme Court का निरने नहीं आया होता तो शायद आज यह announcement भी मैं नहीं कर पाता मैं आप लोगों को यह आश्वासम देना चाहता हूं कि अभी दो policies और बनाई हैं हम दोगों साथ साथ वो भी पास हो गई हैं और उसमें बहुत जल्दी एक है mission silence जिसके अंदर जिन बच्चों जो बच्चे नैशनल या इंटरनाशनल लेवल पे कोई भी एक बार में भी कहीं पदक जीत जाएगा उसको फिर सरकार पैसे से सुविधाओं से तरह तरह से मदद करेगी उसकी भी policy बन गई अब किसी को किसी के द्याद रिष्टी पे निर्फर रहने की जरूरत नहीं है एक committee बनी है जिसमें कुछ officers हैं और कुछ sports persons हैं वो committee तै करेगी apply करो और उसमें committee तै करेगी और उसमें कोई limit नहीं रखेंगे हम लोग कि इतने ही player लेंगे जिसके अंदर भ करेंगे कि इसके अंदर potential नजर आ रही है early stages में चाहे उसने medal जीते हो चाहे ना जीते हो और उसके potential को identify करके उसको सरकार पैसे से और सविधान से मदद करेगी ताकि उसको दीरे-दीरे groom करके और national international level पे ले जाए जा सके खास्तोर से ये दो schemes जो है ये पिछले 2-3 साल से पर निके लेगा